नमस्कार दोस्तों, मैं Kinjal Choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का pathfinder पर। तो दोस्तों आप इससे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ updates मिल जाएंगे और साथ ही साथ ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है, जहां पर आपको मेरी जितनी भी फ्री स्पेशल क्लासेस आती हैं उनकी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। तो दोस्तों आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे एंड वो टॉपिक दोस्तों होने वाला है, हालांकि कोई भी किताब लिखी जाती है तो चैप्टर वन से स्टार्ट करते हैं, तो हम सेक्शनल कवरेज ऑफ टॉपिक्स शुरू कर चुके हैं। तो वैसे तो जीएस वन से करना चाहिए था, लेकिन दोस्तों आप लोगों के इतने सवाल मेरे पास एथिक्स से रिलेटेड आए हैं, तो हम पहला टॉपिक Answer Writing में जो लेने वाले हैं वो है एथिक्स। तो कैसे एथिक्स के सेक्शन ए के जो थ्योरेटिकल सवाल आते हैं उनको कैसे मैनेज करें, उनमें कैसे डायमेंशंस बनाएं, उनका क्या आंसर का स्ट्रक्चर हो, वो सारी बातें आज हम करने वाले हैं। तो जीएस वन से नहीं कर रहे हैं, हम पीछे से स्टार्ट कर रहे हैं, जीएस फोर से शुरू कर रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं ये लेक्चर आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट तो है, लेकिन बहुत फायदेमंद भी साबित हो। यकीन मानिए इस क्लास में जो आप सीखेंगे ये आप कई एथिक्स की किताब पढ़ लें, कई गहराई में वाले लेक्चर्स जान लें, तो भी वो रिटर्न्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि इसमें जो टॉपर्स के द्वारा उनकी जो लर्निंग है एंड काफी मिस्टेक्स हैं, उन सब के बाद मैं ये बना रहा हूं। तो ये लेक्चर का मेन उद्देश्य है, आप वो मिस्टेक ना करें जो योर्स ट्रूली ने किया था, ठीक है, एंड आप वो बेस्ट प्रैक्टिसेस लाएं जो कि टॉपर्स अपने आंसर्स में लाते हैं। और वो कैसे एथिक्स का पेपर दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, एथिक्स में मेरे, मैं अपने एक्सपीरियंस से अगर आपको बताऊं तो मेरे जब मैं सबसे कम पढ़ा था एथिक्स, मेरे मार्क्स सबसे अच्छे आए थे। उसके बाद क्या होता है, 2016 की बात है, मैं बहुत एथिक्स पढ़ता हूं, सोचा इतना कम पढ़ के तो इतने मार्क्स आए, फिर बहुत पढ़ता हूं लेकिन मेरे मार्क्स बहुत कम हो जाते हैं। मेरे, मुझे लगा था मैंने बहुत अच्छा आंसर लिखा है, उसके बावजूद सबसे कम मार्क्स मेरे तभी आए थे। उसके बाद फिर इंप्रूव करते हैं क्योंकि मैं काफी नोवेल्टीज लाता हूं, लेकिन थोड़ी देर हो जाती है। तो वो क्या चीजें थी, वो क्या बात है, तो आज उन सब पर हम चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त बर्बाद किए जल्दी से स्टार्ट करते हैं एथिक्स की क्लास। तो दोस्तों अगर हम बात करते हैं Answer Writing के, तो क्या इंग्रेडिएंट्स हैं एथिक्स के आंसर के। तो दोस्तों सबसे पहला सवाल आता है, सर पैराग्राफ में लिखें या पॉइंट्स में लिखें? तो दोस्तों ये निर्भर करता है डिमांड ऑफ द क्वेश्चन पे और आपके नॉलेज बेस पे। प्रेफरेबली आप एग्जाम आने तक, मेंस आने तक इतने तैयार हो जाने चाहिए कि आप आंसर पॉइंट्स में लिख सकें, क्योंकि जब आप पॉइंट्स में लिखते हैं तो आपके पास मल्टीट्यूड ऑफ डायमेंशंस होता है। तो आपके पास अगर 10 मार्कर है तो 10 पॉइंट्स होने चाहिए।
इतने मार्क्स हैं तो उतना पॉइंट। तो अगर उतना पॉइंट्स लाना है तो कैसे लिखोगे? तो सबसे पहले तो स्टूडेंट कहते हैं सर हमारा दिमाग इतना काम नहीं कर पा रहा कि हम इतने पॉइंट्स बना पाए। तो उस केस में पैराग्राफ में आप लिख सकते हैं। पर दोस्तों ये तब करना है जब आपके पास नॉलेज की कमी हो, लेकिन वो नहीं होनी चाहिए। तो आज हम इस पर भी चर्चा करेंगे कैसे आप पॉइंट्स बनाएं, कैसे तिल का ताड़ किया जाता है, how to make mountain out of mole mole hill, तो ये कैसे किया जाता है तो वो भी हम देखेंगे। तो आइए, तो सबसे पहले तो दोस्तों क्या करना है, आपको पॉइंट्स में ही लिखना है। Write as many points as marks ensure कीजिए, और आपके पॉइंट्स दोस्तों मल्टीपल डायमेंशंस को कवर करना चाहिए। तो एथिक्स के आंसर में क्या इंट्रोडक्शन आइडियल होता है? तो दोस्तों आपको बता दूं मैं, जो आइडियल इंट्रोडक्शन है एथिक्स में वो होता है डेफिनेशन, एंड लगभग 75 से 80% सवाल में डेफिनेशन काम करता है। तो आप डेफिनेशन का उपयोग अच्छे से कर सकते हैं, लेकिन आपको क्या करना होगा, syllabus में जितना टर्म है उतने के डेफिनेशन आपको याद होने चाहिए। तो क्या करें दोस्तों, सबसे पहले आप डेफिनेशन याद करें, बनाए, syllabus पूरा देखें, जितने टर्म्स है सारे टर्म्स अलग करके लिखें और उन सभी का डेफिनेशन लिखें। दोस्तों जब आप डेफिनेशन लिख रहे हैं तो एक तरीका है, एक क्वेश्चन के थ्रू देखते हैं। For example, what do you understand by the term public servant, reflect on the expected role of a public servant. तो ये क्वेश्चन चीख चीख के बोल रहा है कि भाई पब्लिक सर्वेंट का डेफिनेशन बताओ। तो एक तो क्या है कि आप खुद से लिख दें। तो जब आप खुद से लिखेंगे पब्लिक सर्वेंट तो आप लिखेंगे कि पब्लिक सर्वेंट कोई भी सिविल सर्वेंट है, कोई भी ब्यूरोक्रेट पब्लिक सर्वेंट है, लेकिन दोस्तों वो प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है। तो डेफिनेशन जब आप लिखें तो आप ऑफिशियल गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स को कोट करें। Second ARC, prevention of corruption act, बहुत सारे डेफिनेशंस आपको मिलेंगे, तो इनका इस्तेमाल करके डेफिनेशन का उपयोग करें। दोस्तों अगर नहीं याद है फॉर सम रीजन तो कोई बात नहीं, आप जनरल डेफिनेशन लिख सकते हैं, लेकिन वो हमेशा क्या होगा, लास्ट रिजॉर्ट। फर्स्ट रिजॉर्ट क्या है, ये वाला डेफिनेशन। तो दोस्तों ये जो डेफिनेशन है second ARC, prevention of corruption act, तो यहां से क्या होता है कि देखिए एग्जामिनर के पास ना बहुत ज्यादा पीनलाइज करने का पावर है, उसकी मर्जी है, वो उसके पेपर उसके ऊपर वो नहीं है कि अकाउंटेबिलिटी बहुत कम है कि उसको दिखाना नहीं है कि उसने क्यों मार्क्स काटे, आपको नहीं पता चलेगा। तो इसीलिए जब एग्जामिनर के पास इतने ज्यादा डिस्क्रिशनरी पावर्स हैं तो आपका डेफिनेशन पसंद आया नहीं आया क्या गारंटी है। लेकिन दोस्तों सेकेंड एआरसी का डेफिनेशन नहीं पसंद आना उसके हाथ में नहीं, उसको पसंद करना ही होगा। प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट में जो डेफिनेशन है वो स्टैंडर्ड डेफिनेशन है, वो एग्जामिनर को पसंद करना ही होगा। तो अगर डेफिनेशन के लिए एक डेढ़ मार्क्स थे तो आप अपना डेफिनेशन लिखेंगे तो एग्जामिनर आपको पेनलाइज कर सकता है, लेकिन ये स्टैंडर्ड डेफिनेशन लिखने पे एग्जामिनर चाह के भी आपको पेनलाइज नहीं कर सकता है, भले उसको डेफिनेशन खुद फ्रैंकली पसंद ना आता हो, लेकिन उसके हाथ बंद हो जाते हैं। तो आप उसकी डिस्क्रिशनरी पावर कम करते हैं, आप उसके हाथ से झपट के मार्क्स ले लेते हैं। तो दोस्तों यहां पे याद रखिएगा, जैसे एक क्वेश्चन लेते हैं, what do you understand by the term public servant. तो यहां पे इंट्रोडक्शन किससे करेंगे आप? आप स्टार्ट करेंगे पब्लिक सर्वेंट के डेफिनेशन से। तो यहां पे आप यूज करेंगे प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट को। तो दोस्तों अगर आप प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट में देखें तो ये दो स्टेटमेंट आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं पॉज दबा के। ये जो ब्लैक में मैंने लिखा है यही डेफिनेशन है, आप अगर देखें तो पब्लिक ड्यूटी और पब्लिक सर्वेंट का। तो दोस्तों ये डेफिनेशन मैं आपको नहीं कहूंगा कि आप वर्बटिम याद कर लीजिए, वर्ड बाय वर्ड याद कर लीजिए। कोई भी चीज आपको वर्ड बाय वर्ड नहीं याद करनी है, आपको इसको फिल्टर करके सार बना के एक एसिमुलेटेड डेफिनेशन लिखना है। तो ये आपको करना होगा कि ये जो ऑफिशियल स्टेटमेंट है, दो स्टेटमेंट, इसको मिक्स करें और एक डेफिनेशन बना दें। फॉर एग्जाम्पल देखिए, what do you understand by the term public servant. तो section 2C of the Prevention of Corruption Act defines public servant as a person who holds an office by virtue of which he or she is required to perform any public duty. यानी पब्लिक सर्वेंट वो व्यक्ति है जो पब्लिक ड्यूटी करता है। और सेक्शन 2 भी डिफाइन करती है पब्लिक ड्यूटी क्या है। Public duty is defined in the section 2B of the act as the duty in which public or community has an has an interest. तो पब्लिक सर्वेंट कौन है? पब्लिक सर्वेंट वो व्यक्ति है जो पब्लिक ड्यूटी करता है। पब्लिक ड्यूटी क्या है? वो ऐसा कोई भी काम है जिससे कम्युनिटी, जिसमें कम्युनिटी की इंटरेस्ट है, पब्लिक की इंटरेस्ट है, वैसा काम करने वाला व्यक्ति क्या है? एक पब्लिक सर्वेंट है। यानी एनजीओ भी क्या है? वो भी एक पब्लिक सर्वेंट है। तो इस प्रकार से पब्लिक सर्वेंट की डेफिनेशन क्या हो गई? बहुत ब्रॉड हो गई। तो दोस्तों जब भी आप डेफिनेशन लिखेंगे तो आप ऑफिशियल डेटा, ऑफिशियल रिकॉर्ड्स किसी एक्ट से ही लेंगे। तो second ARC, department of administrative reforms and अगर आप देखें तो prevention of corruption, prevention of corruption act, बहुत अच्छे डेफिनेशंस आपको मिलेंगे। <clears throat> देखिए department of administrative reforms, reforms and public grievances की बात कर रहा था, तो आइए वहीं पर देखते हैं। क्वेश्चन आया था, the right to information act is not all about citizens empowerment alone, it essentially redefines the concept of accountability. तो ये सवाल किस पे? कंसेप्ट ऑफ अकाउंटेबिलिटी। यानी ये सवाल क्या चाहती है? ये सवाल चाहती है कि आप अकाउंटेबिलिटी की डेफिनेशन जाने। तो अब अकाउंटेबिलिटी की डेफिनेशन मल्टीपल हो सकती है, मल्टीफोल्ड हो सकती है, तो इसमें बहुत जरूरी है कि आप एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन लें।
तो जैसे department of administrative reforms and public grievances अगर आप देखें तो वो कहती है accountability as the obligation of those holding power to take responsibility and be held answerable for their behavior and actions. Simple सा डेफिनेशन है। अकाउंटेबिलिटी क्या है? वो व्यक्ति जो कि ताकत की वाली कुर्सी पर बैठे हुए हैं वो आंसरेबल हो अपने एक्शंस एंड बिहेवियर के लिए, वो रिस्पॉन्सिबल बने अपने काम के लिए, यही है अकाउंटेबिलिटी। इसके बाद डीएआरपीजी और एक लाइन लिखती है, ये चाहे आप लिखें चाहे ना लिखें, this obligation might stem out of a moral ethical need. Just because आप ऊंची कुर्सी पे बैठे हैं तो आपके नीचे जो है जिनको आप या तो वैसे तो आप सर्व कर रहे हैं, पर आप जिनके लिए काम कर रहे हैं, आप पावर की कुर्सी पे बैठे हैं, तो बाकी लोगों को आपको बताना कि आपने क्या-क्या किया, क्यों ये डिसीजन लिया, एक तो ये मॉरल डिसीजन है, मॉरली आपको ये करना चाहिए। दूसरे तरफ हो सकता है कोई लॉ हो, आरटीआई जैसी, जो आपको बोले कि आपको बताना पड़ेगा, तो ये ऑब्लिगेशन मॉरल एथिकल नीड से भी आ सकती है और एट द सेम टाइम किसी लीगल रिक्वायरमेंट से भी आ सकती है। आरटीआई क्या है? ये वही लीगल रिक्वायरमेंट है। चलिए वैसे ही अगला सवाल देखिए, इंट्रोडक्शन कैसे बनेगा डेफिनेशन से। What are the main components of emotional intelligence, can they be learned? तो देखिए जब मैं इंट्रोडक्शन कह रहा हूं, आप डेफिनेशन से बनाएंगे तो कुछ क्वेश्चन तो चीख चीख के कहेंगे कि भाई इंट्रोडक्शन डेफिनेशन से बनाओ। What do you understand by the term public servant? ये चीख चीख के कह रही है इंट्रोडक्शन इसी से बनेगा, बाकी में छुपा हुआ होगा। तो जैसे अकाउंटेबिलिटी है तो अकाउंटेबिलिटी एक छुपा हुआ चीज था जिससे आप इंट्रोडक्शन बना सकते थे। What are the components of EI? यहां पे ईआई का डेफिनेशन नहीं पूछा है पर आपका इंट्रोडक्शन यही होगा। लेकिन जब आप ईआई का डेफिनेशन लिखेंगे तो आप कहां से लिखेंगे? तो आप ईआई की बात करेंगे डॉक्टर डेनियल गोलमैन, जिन्होंने अपनी बुक इमोशनल इंटेलिजेंस लिखी है और इमोशनल इंटेलिजेंस के कंसेप्ट को मेन स्ट्रीम किया है, आम आदमी तक लेके आए हैं ये। तो doctor Daniel Goleman in his book Emotional Intelligence describe it as a person's ability to manage one's own feeling in order to express them appropriately and effectively at the same time. And at the same time, the definition also recognizes, understands and influence others' emotion. तो मतलब क्या है इमोशनल इंटेलिजेंस? इमोशनल इंटेलिजेंस का एक मतलब है कि आप अपने खुद के इमोशंस को जाने समझें और एट द सेम टाइम आपके सामने जो लोग हैं उनके भी इमोशंस को जाने। इसके बाद दूसरा कंपोनेंट है इमोशनल इंटेलिजेंस का कि आप अपने इमोशंस को कैसे मैनिपुलेट करें सो that अपने फायदा हो सके, वैसे ही दूसरे के इमोशंस को भी समझ के उसको किस प्रकार से यूज करना है for the betterment of all, that is emotional intelligence. तो इस प्रकार का डेफिनेशन आप कहां से ला रहे हैं? तो किसी स्टैंडर्ड डेफिनेशन डॉक्टर डेनियल गोलमैन की दे दे रहे हैं। भले आप कोई भी डेफिनेशन याद किए हैं, लेकिन ये शब्द लिख दें डॉक्टर डेनियल गोलमैन जब आए क्वेश्चन इमोशनल इंटेलिजेंस, तो ये आपकी स्मार्टनेस है। But make sure definition standard हो, कहीं से लेके आप आ रहे हो, ठीक है। तो दोस्तों अगर हम डेफिनेशन बेस्ड इंट्रोडक्शन करें तो ये फाउंडेशन है। एथिक्स के हर सवाल का इंट्रोडक्शन ऑलमोस्ट इंट्रोडक्शन से हो जाता है, लेकिन दोस्तों करीबन करीब देखिए कुछ ना कुछ एक्सेप्शन तो आपको मिलेंगे। तो 25% सवाल ऐसे होंगे जिसमें शायद इंट्रोडक्शन आप डेफिनेशन से ना बना पाए। जैसे देखिए, young people with ethical conduct are not coming forward to join active politics, suggest some suggest steps to motivate them to come forward. अब दोस्तों ये आप किसका डेफिनेशन देंगे? यंग पीपल का देंगे, एथिकल कंडक्ट क्या होता है वो देंगे, एक्टिव पॉलिटिक्स क्या है, क्या किसका डेफिनेशन देंगे? यहाँ पे डेफिनेशन बनता ही नहीं है। तो यहाँ पे क्या करना होगा आपको, तो इस केस में आप इसको लिंक कर सकते हैं किसी इंपॉर्टेंट हो सके तो इन न्यूज से, समथिंग इन न्यूज हो सकता है। 2017 का आसपास का टाइम है, व्हाट वाज इन न्यूज, उस टाइम में जब ये सवाल पूछा गया है तो कनेक्ट कीजिए किसी से, न्यूज में किसी टॉपिक से कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप इंप्रोवाइज कीजिए। इन प्रकार के सवालों में आप इंप्रोवाइज कर सकते हैं। तो ये फॉर्मूला नहीं चलेगा डेफिनेशन का, हालांकि मोस्ट ऑफ द टाइम चलेगा, पर कुछ क्वेश्चन होंगे जहां पे आपको इंप्रोवाइज करना होगा, तो कनेक्ट कर दीजिए समथिंग विथ इन न्यूज। या फिर दूसरा तरीका क्या कर सकते हैं, आप किसी थ्योरीज एंड थिंकर से कनेक्ट कर दें, तो थ्योरीज एंड थिंकर से भी आप जोड़ सकते हैं। तो एथिक्स में दोस्तों याद रखिएगा सेक्शन ए में लोग बहुत मेहनत करते हैं थ्योरीज एंड थिंकर्स में। तो मैं आपको अपनी दास्तां सुना रहा था, जब मैंने नहीं पढ़ा था ना एथिक्स 2015 में, जब मैंने मेंस दिया था पहली बार, 2 महीना ही पढ़ा था मैं, टोटल मेंस के लिए तैयारी की थी मैंने, क्योंकि मैंने जस्ट ऐसे ही मजे मजे में दिया था वो। तो उसके साथ आपको बताता हूं मेरे एथिक्स में बहुत अच्छे मार्क्स आए। क्यों? बहुत बेसिक थ्योरीज ही मुझे मालूम थी ऊपर ऊपर से। अगली बार जब मैं गया तो मैं थ्योरीज चार्ट लिया, जितनी थ्योरीज है ना सब थ्योरीज मुझे मालूम थी, ढेर सारी थ्योरीज है ना, knower doer split, libertarian principle क्या है, है ना, व्हील ऑफ इग्नोरेंस क्या है, रॉल्स का, रॉबर्ट नॉजिक ने क्या कहा है, मिल ने क्या कहा है, लॉक ने क्या कहा है, सब पढ़ लिया मैं। कांत का क्या कहना है, सब पढ़ के मैं गया था इन शॉर्ट। तो दोस्तों हुआ यूं कि जब मैं आंसर लिखा 2016 में, तो मेरा आंसर, मुझे लगा मैंने बहुत अच्छा आंसर लिखा है। कारण था दोस्तों, मेरा जो आंसर था वो अगर आप देखेंगे तो पूरा का पूरा फिलॉसफी बन गया, इंस्टेड ऑफ बीइंग एथिक्स, जो कि जनरल स्टडीज में आता है। Always remember ethics is part of GS4. Philosophy optional नहीं था, मेरी तो कभी फिलोसफी रही भी नहीं है ऑप्शनल, लेकिन मैं चाट लिया था पूरा और मेरा जवाब में करीबन करीब 70% बस फिलोसॉफिकल आर्ग्यूमेंट, इस फिलोसफर ने क्या कहा, उस फिलोसफर ने क्या कहा, कहानी यही हो रही थी। लेकिन एथिक्स में ये बस एक डायमेंशन बनेगा, 10 डायमेंशन में से बस एक डायमेंशन फिलोसफी का होगा। कोई फिलोसफर ने क्या कहा है, लिखा तो अच्छी बात, नहीं लिखा कोई दिक्कत नहीं है। तो ये गलती मैंने की थी, आप मत कीजिएगा। तो ये मेरी मिस्टेक से आपको सीखना है। अगर आप ये सीख गए तो मुझे बहुत खुशी होगी। तो देखिए दिक्कत यही होती है जब आप मेहनत करें और आपको पिनलाइज हो जाए तो वो सबसे बड़ा दुख होता है जीवन का। यकीन मानिए वही अटेम्प्ट था जब मैं बहुत क्लोज आके सर्विस मिलने से मिस किया, तो दिस वाज द रीजन, यही वो मिस्टेक है। तो ये मिस्टेक आप मत कीजिएगा, ठीक है। तो ऑलवेज रिमेंबर एथिक्स क्या है, जीएस फोर का पार्ट है, फिलोसफी ऑप्शनल नहीं है। तो फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए सवाल उठ रहा है, एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल जिससे आपको दिखेगा कैसे आप इंट्रोडक्शन लिख सकते हैं। I count him as braver who overcomes his desire than who than he who overcomes his enemies. Aristotle ने कहा है, इसको एक्सपैंड कीजिए, क्या है आपके लिए आज के वक्त में इसका तात्पर्य। तो इस प्रकार के सवाल में कोट बेस्ड में ये चीख चीख के कह रहा है आप इसको किसी थ्योरी से कनेक्ट करें। तो यहां पे कौन सा थ्योरी परफेक्ट है? तो दोस्तों अगर आप थ्योरी पढ़ेंगे तो एक वर्च्यू एथिक्स की बात होती है। तो वर्च्यू एथिक्स में अगर हम देखें तो कुछ कार्डिनल वर्च्यूज कहे जाते हैं। चार वर्च्यूज कार्डिनल वर्च्यूज होते हैं, यानी सबसे इंपॉर्टेंट। कौन कौन से वो चार हैं? तो पहला विजडम है, दूसरा करेज है, तीसरा जस्टिस है और चौथा आता है टेम्परेंस। टेम्परेंस याद रखिएगा, ये वीको जूट, मैंने तो ऐसे ही याद रखा था भाई, अब मुझे तो बहुत सारे थ्योरीज याद रखने थे, मजा भी चका था। <laughs> तो वीको jute, wisdom, courage, justice, temperance, तो ये चार वर्च्यू एथिक्स के कार्डिनल वर्च्यूज हैं। तो इसमें अगर हम देखें तो यहां पे किसकी बात हो रही है? अगर आप अपने डिजायर को ओवरकम कर दें तो यही तो है टेम्परेंस। तो टेम्परेंस की बात हो रही है। तो आप इसको इस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं। तो किससे स्टार्ट किया इसको? थ्योरीज एंड थिंकर्स से स्टार्ट किया। आप चाहें तो इसको किसी रिलीजियस एंगल से भी स्टार्ट कर सकते हैं कि भगवत गीता में निष्काम कर्म क्या है, तो कुछ उस प्रकार की बातें भी कर सकते हैं, और अन्य टेम्परेंस की बातें गीता में भी कही गई हैं, तो वो सारी बातें आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो थ्योरीज एंड थिंकर्स की बात करें दोस्तों तो यहां पे आप इस्तेमाल करें, but make sure this is just 1 to 2 out of 10 points that you are going to write. Don't overdo it, you will be penalized.
Don't overdo it. एक से दो पॉइंट लिखना है आपको, बस आपके आंसर में डाइवर्सिटी देता है। पर ये एक दो पॉइंट अगर आप लिखे ना तो यकीन मानिए आपके आंसर को चार चांद लग जाएगा। ज्यादा करोगे तो पिनलाइज हो जाओगे, लेकिन एक दो लिखोगे, क्योंकि आपके कंपटीशन में बहुत लोग नहीं लिख रहे हैं, वो नहीं पढ़ रहे हैं, तो एक दो point is the ideal scenario, है ना। अगर अभी हम एरिस्टोटल की बात कर रहे थे तो कुछ गोल्डन मीन भी होता है, तो कुछ वैसा ही गोल्डन मीन है वो एक दो पॉइंट जो कि ट्राइड एंड टेस्टेड है। तो वो गोल्डन मीन हिट कीजिए, एक से दो पॉइंट फिलोसफिकल डालिए बस। चलिए, Anger is a harmful negative emotion. It is injurious to both personal life and work life. Discuss how it leads to negative emotions and undesirable behavior. How can it be managed and controlled? दो सवाल आए थे, ये कब का सवाल है देख लीजिएगा, 2015-16 का है शायद। तो इसमें अगर आप देखें तो इसको आप एक कोट से भी स्टार्ट कर सकते हैं, और ये कोट किसका है, ये अगेन रिलीजियस बेस्ड बेसिस पे है, फिलोसॉफिकल है, तो यहां से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। Holding on to anger is like grasping a hot coal with the intent of throwing it at someone else. You are the one who gets burned. Gautam Buddha ने कहा है। तो आप इन गौतम बुद्ध के बहुत सारे लाइंस आपको मिलेंगे जो कि बहुत ज्यादा इस्तेमाल में आएंगे। तो रामायण, महाभारत, गौतम बुद्ध, महावीर जैन, जो आपने पढ़ा है, है ना, सिखिज्म से लेके आए, इस्लाम, क्रिश्चियनिटी, सभी से कुछ कुछ आपको मिलेगा जो कि आप लेके आए। टेम्परेंस की बात करेंगे तो क्रिश्चियनिटी का क्या कहना है, इस्लाम का क्या कहना है, तो ये सारे सेइंग्स आप, ये सारे रिलीजन से आप कुछ कुछ पॉइंट्स लाएंगे। तो इसमें क्या कहना मतलब हुआ, गौतम बुद्ध क्या कह रहे हैं कि भैया एंग्री हो, गुस्सा हो, तो ये एक तपते हुए कोल कोयले के समान है जिसका पर्पस आप हाथ में लेके बैठे होगी किसी के मुंह पे मारोगे, लेकिन वो आदमी तो दिखता नहीं है, इस बीच आप अपना हाथ जला लेते हो। यही है एंगर, आपको अंदर से खोखला करता है, आपको अंदर से खा जाता है। तो इस प्रकार से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं इंट्रोडक्शन में, लेकिन ये स्किल है, ये नॉलेज के साथ आएगा। कुछ ऐसे कोट याद करें, मैं आपको ये कोट देखा ना आपने, ये देखिए मैं इसको, इस कोट को कितने जगह भी इस्तेमाल करूंगा। एक कोट कितने जगह इस्तेमाल हो सकता है, ऐसे कई कुछ कोट मिलेंगे, वो कोट जमा करें, कंपाइल करें, वो हर जगह इस्तेमाल होता है। ठीक है। <clears throat> देखिए इस सवाल में भी आप किसी से डेफिनेशन से स्टार्ट नहीं कर सकते। एक को एक क्वेश्चन है, कब का क्वेश्चन है, अगेन 15-16 का ही लग रहा है। It is often said that politics and ethics do not go together. What is your opinion in this regard? Justify your answers with illustrations. कि पॉलिटिक्स और एथिक्स साथ साथ नहीं जाते।
तो दोस्तों इस प्रकार के सवाल में आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं? थ्योरी से। तो गांधी जी, उनके सेवन सिन्स आपको मिलेंगे। ये जो सात सिन है गांधी जी के, ये आप रट लीजिए, आपके आधे से ज्यादा सवाल का इंट्रोडक्शन ये बन जाएगा। तो गांधी जी ने कहा है politics without principle is a sin. मिल गया आपको introduction. As per Gandhi ji, politics without principle is a sin and therefore politics and ethics must go together. If they are not going together it is a sin. बन गया इंट्रोडक्शन, यही तो चाहिए। तो सेवन सिन्स आपको याद होने चाहिए। वैसे ही देखिए ये क्वेश्चन अभी हम करेंगे भी अंत में। The weak can never forgive, forgiveness is the attribute of the strong. तो अगर आपको मालूम है किसने कोट लिखा है तो आप जरूर बताएं। गांधी जी का कोट है, वैसे ही आपको मालूम होना चाहिए गांधी जी का कोट। तो देखिए आपका यहाँ पे ज्ञान टेस्ट नहीं हो रहा है, यहाँ पे आपके अंदर क्या छुपा है, दिल के अंदर, वो टेस्ट हो रहा है। तो लेकिन एग्जामिनर पे अच्छा प्रभाव पड़ेगा अगर आप ये राइट करें कि किसने ये कोट दिया है, तो अच्छा लगेगा कि हाँ भाई आप पढ़ के आए हैं, आप एथिक्स में ढेर सारे फिलोसफर्स के बारे में जानते हैं। नहीं याद है तो कोई दिक्कत नहीं है, यकीन मानिए, बस आपको एज दिलाने के लिए है। और आंसर्स को एक दूसरा तरीका क्या हो सकता है ओपन करने का, इंट्रोडक्शन का, कि आप इसको करंट से रिलेट करें। तो यहां पे आप इसको किसी तरीके से करंट से रिलेट कर सकते हैं। 2015 का है, मुझे याद है, उस टाइम हुआ यूं था कि आईसिस वाला टाइम चल रहा था एंड रशिया एंड टर्की दोनों के प्लेन्स ऑपरेट किया कर रहे थे सीरिया में, एंड रशिया के प्लेन को टर्की ने मार गिराया था। तो मैंने यही लिखा था, करंट से कनेक्ट किया था कि देखिए, क्योंकि देखिए मैं तो 2015 में पढ़ लिख के गया नहीं था, ऐसे ही मुंह उठा के दिया था, तो मेरे पास थ्योरी व्योरी तो थे नहीं, तो मैं तो यही कनेक्ट कर दिया था। अच्छे मार्क्स भी तभी आए थे कि देखिए कैसे ये आज के टाइम में बताता है, रशिया ने, रशिया के प्लेन को टर्की ने मार गिराया, लेकिन रशिया जवाब नहीं दिया, क्योंकि लेकिन सब जानते हैं रशिया बहुत पावरफुल कंट्री है, लेकिन उसके पास बड़ी चीजें हैं जो उसको अचीव करनी है वहां पे सीरिया में, इसीलिए उसने नहीं मार गिराया। तो ये जो फॉरगिव किया है रशिया ने टर्की को, ये बताता है forgiveness is the attribute of the strong. तो इस प्रकार से कुछ मैंने कनेक्ट भी किया था। तो इस आंसर को, इस क्वेश्चन को आज हम देखेंगे भी, अलग-अलग तरीके से कवर करेंगे, किस किस तरीके से forgiveness is the attribute of the strong, दो इंटरप्रिटेशन है इस कोट के, दोनों पढ़ लेंगे, ठीक है। तो आप क्या करें, आप करंट से लिंक कर सकते हैं, पर दोस्तों याद रखिएगा अगर आप इंट्रोडक्शन में ही करंट से लिंक कर रहे हैं तो आप बॉडी का एक पॉइंट कम कर दे रहे हैं। तो आप ये डिसीजन खुद से लेंगे। अगर बॉडी में बहुत पॉइंट्स हैं तो इंट्रोडक्शन में डाल दे, पर अगर पॉइंट्स नहीं है तो बॉडी के लिए बचा के रखें और किसी अन्य तरीके से इसको ओपन करें, ठीक है।
तो एथिक्स में जब भी आप डायमेंशन बनाएंगे तो आपको क्या करना होगा, अगर मैं अब तक जो बताया हूं उसको मैं समराइज करूं तो सबसे पहले तो भैया आप क्या करेंगे, डेफिनेशन बताएंगे। फ्रैंकली 80% सवालों में आपका लगेगा। नंबर टू, एक से दो पॉइंट आपकी थ्योरी से आएगी। एरिस्टोटल ने क्या कहा है, कांत ने क्या कहा है, मिल ने क्या कहा है, बेंथम ने क्या कहा है, वो सब एक दो पॉइंट होगा। जो रॉल क्या कहते हैं, अलग अलग जगह से आप लेके आएंगे, बस एक दो पॉइंट, ठीक है। सोक्रेटिस ने कुछ कहा है तो क्या कहा है बता दीजिएगा। वैसे ही अलग अलग जितने भी हैं, रूसो ने क्या कहा है, सब इसी में जाएगा। एथिक्स के कंसेप्ट्स, यूटिलिटेरियनिज्म है ना, फिर वैसे ही जितना भी ये सब जाएगा उसी में जाएगा। एथिक्स के कंसेप्ट्स वगैरह भी आप इसी में डाल देंगे। तो ये एक या दो पॉइंट बस। इसके बाद आपके आंसर को आप ड्वेल करेंगे, उसको आप ओपन करेंगे, अलग अलग डायमेंशंस बनाएंगे, इंडिविजुअल के लिए उसका क्या मतलब है अभी समझ आ जाएगा एक क्वेश्चन जब हम देखेंगे। कोई भी क्वेश्चन है, जैसे मान लीजिए सर क्वेश्चन आता है करप्शन का, तो corruption from the perspective of an individual, कैसे उसको नुकसान हो रहा है। Corruption from the perspective of bureaucracy, कैसे वो समाज को, कैसे वो डिपार्टमेंट को नुकसान होता है, सोसाइटी को क्या नुकसान होता है, इंटरनेशनल अफेयर्स, नेशनल अफेयर्स में क्या नुकसान है, एनवायरनमेंट एंड नेचर को क्या नुकसान है। और उसके बाद आप क्या करेंगे, इसके बेसिस पे इंश्योर करें एग्जाम्पल्स हों। तो आपने इतने डायमेंशन दिए, ये अधूरे हैं अगर आप एग्जाम्पल इसके ना लिखें। अगर बात हो रही है मान लीजिए करप्शन की और आप इंटरनेशनल अफेयर्स पे बात कर रहे हैं, तो मेक श्योर कैसे इंटरनेशनल अफेयर्स में जब करप्शन होता है तो डिफेंस एक्विजिशन में दिक्कत होती है, तो डिफेंस एक्विजिशन हॉल्ट हो जाता है, सालों साल तक नेशनल सिक्योरिटी को इंपैक्ट होती है। तो ऐसी कुछ बात कर सकते हैं आप। ये अगेन मैं ऑन द गो अभी का अभी बना रहा हूं, सोच के नहीं आया था। तो ऐसे एग्जाम्पल से आप इसको जरूर लिखें। तो एथिक्स में examples are more than important. Ethics में अगर आप एग्जाम्पल नहीं डालें तो आपका आंसर इनकम्प्लीट है। जैसे ज्योग्राफी में डायग्राम ना डालें तो आपका आंसर इनकम्प्लीट होता है, उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट एथिक्स में एग्जाम्पल्स होते हैं। तो मेक श्योर एटलीस्ट दो एग्जाम्पल आप डालें इन डायमेंशंस को जब कवर कर रहे हैं, किसी दो में तो एटलीस्ट एग्जाम्पल्स हों। और कुछ पर्सनल एग्जाम्पल भी आप डाल सकते हैं, लेकिन मेक श्योर वो वर्क रिलेटेड हो, वर्क रिलेटेड हो, कुछ काम से रिलेटेड हो जिसमें आपने वर्क में कुछ अपना अकॉम्प्लिशमेंट दिखाया है।
ठीक है, इसके सिवा आप एक डायमेंशन बनाएंगे, what will happen if one doesn't follow above. तो क्या मतलब है अभी समझ आ जाएगा आपको। इसके सिवा आप एक कोट भी लिख सकते हैं अगर आपको कोट याद है, एंड मेक श्योर आप डायग्राम डाल रहे हैं एथिक्स के आंसर में। तो ये स्लाइड आपको याद होना चाहिए, इतना आपको याद होना चाहिए। आपको पीडीएफ मिल जाएगा तो उसको जरूर देखिएगा, याद कर लीजिएगा आप इसको। मेक श्योर जब भी आंसर लिखना है अपने डेस्क पे इसको चिपकाइए। इतने डायमेंशंस में आपको सोचना है, इतने पॉइंट्स आपको कवर करने हैं, क्या क्या आप कर रहे हैं। <clears throat> तो एथिक्स में अगर हम थ्योरी की बात करें तो क्या क्या थ्योरी के कुछ कुछ आपका आंसर देखिए। मान लीजिए आपसे यूपीएससी पूछती है कुछ सिटीजन चार्टर के बारे में, तो सिटीजन चार्टर वो जीएस टू में भी पूछ सकती थी, लेकिन वो जीएस टू में नहीं पूछ रही है, वो स्पेशली आपसे जीएस फोर में पूछ रही है, तो उसका कुछ तो उद्देश्य होगा। एथिक्स में पूछना है तो कुछ तो पर्पस होगा। तो आपके आंसर को आप जीएस टू की तरीके से नहीं लिख सकते, आप उस आंसर को जीएस फोर में ही लिख रहे हैं, तो उसी वोकैबुलरी में लिखना है। तो एथिक्स की कुछ वोकैबुलरी है, वो वोकैबुलरी आपके आंसर में दिखनी चाहिए। थ्योरीज की बात कीजिए, नोअर डूअर स्प्लिट दयानंद सरस्वती ने कहा है, लिबर्टेरियन प्रिंसिपल रॉबर्ट नोजिक ने दिया है। तो जब भी सवाल आए कोई पैटर्नलिस्टिक लॉ, हेलमेट पहनना नहीं पहनना, इस टाइप के लॉस को क्या कहते हैं, पैटर्नलिस्टिक लॉ। मेरी मर्जी है, सरकार क्यों इसमें घुस रही है, मेरा पर्सनल अफेयर है। उस प्रकार के लॉ को क्या कहते हैं, पैटर्नलिस्टिक लॉ। शराब पीना नहीं पीना क्या है ये, पैटर्नलिस्टिक लॉ। तो इस प्रकार के लॉ में रॉबर्ट नोजिक क्या कहते हैं, लिबर्टेरियन प्रिंसिपल है, तो कहते हैं नहीं नहीं कोई जरूरत नहीं है। नो मॉरल लेजिस्लेशन, क्या मॉरल है क्या इमॉरल है, सेम सेक्स मैरिज या फिर सेम सेक्स रिलेशनशिप्स पर जो अब तक था सेक्शन 377 वो क्या था, वो एक प्रकार का मॉरल लेजिस्लेशन था। तो रॉबर्ट नॉजिक क्या कहते हैं उस पर। वैसे ही difference principle, veil of ignorance, Rawls का क्या कहना है, तो रॉल की बात करेंगे। लॉक क्या कहते हैं, नेचुरल राइट्स क्या है, नेचुरल राइट्स आर इनएलियनेबल, क्या मतलब है इसका, तो ये सब आपको मालूम होना चाहिए। जब आप स्टेट की बात करते हैं, स्टेट हाई हैंडेड हो रही है, तो उस प्रकार के सवाल में आप मिल की बात करेंगे कि as per the Mill's harm principle कि अगर कोई प्राइवेट एक्शन है तो उसमें स्टेट का कोई रोल नहीं है। अगर मैं घर की चार दीवारी में कुछ काम करूं तो ये मेरा प्राइवेट एक्शन है, इसमें स्टेट का कोई रोल नहीं है। अगर मेरा कोई पब्लिक एक्शन है तो अगर उससे कोई माइनर ब्रीच हो रही है तो सोसाइटी की डिसअप्रूवल काफी है। मेजर ब्रीच में ही स्टेट का काम है कि आके मुझे पनिश करे। तो अगेन दोस्तों, हो सकता है आपको ये सब समझ नहीं आ रहा हो, तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपने ये पढ़ा नहीं है इसीलिए आपको नहीं आ रहा। तो आपको ये सब पढ़ना है और ये एक दो पॉइंट आपके आंसर में वो एथिकल वोकैबुलरी जनरेट करता है। तो वैसे ही कांत की बात करेंगे, man not as a means but as an end. Gandhi ji की आप बात करेंगे, सेवन सिंस की बात करेंगे, सातों सिन बहुत जगह आंसर में लगेंगे, आपके आंसर को वो एथिकल भी बनाएंगे। सर्वोदय प्रिंसिपल क्या है उसकी बात करेंगे। अकुशल काम क्या है, रिलीजन से आप लेना शुरू करें, अकुशल काम क्या है तो उसकी डॉक्ट्रिन ऑफ कर्म की बात करें। स्यादवद क्या है, मैनीनेस ऑफ रियलिटी की बात करें। भगवत गीता से आप लेके आए, रामायण से आप कुछ लेके आए, आप महाभारत से कुछ लेके आए, तो ये सब बहुत सारे एग्जाम्पल्स बनेंगे। बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको मिलेंगे रामायण से, महाभारत से, भगवत गीता से। कुछ इंटीग्रिटी की बात हो रही है तो अश्वत्थामा नरो वा कुंजरो, अश्वत्थामा हतो नरो वा कुंजरो, तो ये क्या है, लैक ऑफ इंटीग्रिटी वाली बात है। ऑनेस्ट हो रहे हैं बट लैक ऑफ इंटीग्रिटी। तो ये सारी चीजें आप कनेक्ट कर सकते हैं, आप बहुत कुछ सीखेंगे। वैसे ही वैल्यूज की बात करें तो सबको सारी वैल्यूज याद होनी चाहिए। नोलन कमेटी की जो वैल्यूज हैं याद कीजिए, सेकंड एआरसी में अन्य और वैल्यूज हैं वो भी याद कीजिए। सेकंड एआरसी देखेंगे इसमें बहुत सारे एथिकल फ्रेमवर्क से वो तो मॉडल जैसे बहुत सारे कंसेप्ट्स मिलेंगे, तो वो सब आपके आंसर में दिखना चाहिए, तो ही तो पता चलेगा आपने पढ़ा है वो, अदरवाइज कैसे पता चलेगा आपने पढ़ा है। तो याद करें सेकंड एआरसी बहुत अच्छा एग्जाम्पल देती है, कैट ऑन द वॉल वाली बातें करती है करप्शन को लेके, एक अच्छे ब्यूरोक्रेट के साथ क्या होता है, तो वो सब एग्जाम्पल कोट करें। तो ये सारी चीजें हैं जो आपको काफी आपके आंसर को अलग एज देती हैं। डॉक्ट्रिन ऑफ डबल इफेक्ट की बात करें कि morality is based on the intent of the action, है ना, इसको लीगल प्रिंसिपल्स में जिसे मेंस रिया कहते हैं, कोई चीज सही है कोई चीज गलत है वो मेंस रिया डिसाइड करती है। बट अगेन अगर आप पूरा आंसर बस थ्योरेटिकल बेसिस पे ही लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, मेरा वाला हश्र हो जाएगा, यानी गड़बड़। तो वो आपको नहीं करना, आपको क्या करना है, बस एक या दो पॉइंट, बाकी एग्जाम्पल्स एंड डायमेंशंस वो आपका स्कोप है। तो इसलिए मैंने नंबर वन लिखा है, एक ही डायमेंशन है ये, बाकी के नौ और आठ या नौ प्रकार के और डायमेंशंस आप बना सकते हैं। तो एथिक्स में एग्जाम्पल्स कैसे होने चाहिए, तो अगर हम एथिक्स में एग्जाम्पल्स की बात करें तो पर्सनल लाइफ देखिए तभी लिखे। अगर आप लिख रहे हैं ना मैं स्कूल में ये करता था, बचपन में मेरा दोस्त के साथ मैंने ये किया, ये सब मजा नहीं आता। पर्सनल एग्जाम्पल दे रहे हैं तो आप अपने आप को बेच रहे हैं, तो मेक श्योर आप अपने एग्जाम्पल से अपने आप को बेच पा रहे हैं। तो कुछ अच्छा एग्जाम्पल दीजिए, लाइफ ऑल्टरिंग, जहां पर आपने इंटीग्रिटी दिखाई, ऑब्जेक्टिविटी दिखाई, जहां पर आपने कुछ अलग किया, वैसा लिखें। स्पोर्ट्स में देखिए, कुछ तो स्टूडेंट्स में जानता हूं वो तो ऐसा भी लिखते थे कि जब मैं यूपीएससी में मेडिकल टेस्ट देने गया था सिविल सर्विस एग्जाम के बाद, वहां पे ये दिक्कत हुई।
तो वो भी काफी लोग लिखते हैं, लेकिन अगेन दिया है तो अच्छी बात है, नहीं दिया है तो जबरदस्ती भी बहुत लोग बेचते हैं। तो बस मेक श्योर जो भी है आपको खुद को बेचना है। पर्सनल एग्जाम्पल का मेन मतलब वही है। फिर आप देखें तो स्पोर्ट्स की बात करें तो स्पोर्ट्स से आप बहुत कुछ सीखेंगे। एडम गिलक्रिस्ट याद है आपको, वर्ल्ड कप फाइनल में वो बिना अंपायर के आउट दिए खुद से चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि उनको मालूम था वो आउट हो गए। तो इंटीग्रिटी ऑफ द इंटीग्रिटी दिखता है ना उससे, तो वो एडम गिलक्रिस्ट शो कर रहे हैं। सचिन दिखाया करते थे। वैसे एम एस धोनी, उनके लाइफ से परसीवरेंस सीखने मिलेगा, बहुत सारी चीजें, लीडरशिप सीखनी मिलेगी। आज भी कल परसों ही मैं अखबार में पढ़ रहा था, कोई क्रिएटर कह रहे थे कि एम एस धोनी के लिए तो मैं गोली खा लूं, वो बोले तो। तो इस प्रकार की लीडरशिप वो ऑफर करते थे टीम को। तो इस प्रकार की बातें आप लिख सकते हैं। तो फेमस ओलंपिक एथलीट से आप बहुत कुछ सीखेंगे, बहुत सारे ओलंपिक एथलीट्स मिलेंगे, क्रिकेटर्स मिलेंगे, जो भी स्पोर्ट्स आप देखते हैं आप उसका एग्जाम्पल जरूर लिखें, अपने वर्क एक्सपीरियंस से कुछ लिखें। करंट अफेयर्स में मन की बात में बहुत एग्जाम्पल्स आते हैं, मोदी जी कहते हैं तो वो लिखें। परसीवरेंस की बात करते हैं तो इसरो की बात करें, है ना, कैप्टन गोपीनाथ एयर डेक्कन बात करें इनकी, एयर डेक्कन इन्होंने कैसे बनाई, तो प्राइम में बहुत अच्छी मूवी आई हुई है, सूर्या हीरो हैं, इनकी बुक थी सिंपली फ्लाई, मूवी का नाम मुझे याद नहीं है, सर्च कर लीजिएगा, सूर्या हीरो हैं उसके, बहुत बढ़िया फिल्म है, बहुत कुछ सीखेंगे, परसीवरेंस पर आप सीखेंगे, लीडरशिप पर खास नहीं, लेकिन हाँ परसीवरेंस पर आप जरूर सीखेंगे उनसे। तो मेक श्योर वो मूवी देखे तो उसके बारे में जाने, है ना। तो कैप्टन गोपीनाथ की बात करें, एम्पैथी की बात करें तो हिमा दास, क्या किया उन्होंने, उन्होंने आधी सैलरी असम फ्लड्स में दे दी। तो इस प्रकार के डेली आपको एग्जाम्पल्स मिलेंगे। एनवायरनमेंट की बात करें तो पर्सनल एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई मैं तो प्लास्टिक नहीं यूज करता, और यूज ना भी करें, सिर्फ बातें ना बनाएं। इसके सिवा कि भाई मैं नहाने के लिए शॉवर नहीं यूज करता, मैं बाल्टी से नहाता हूं। क्यों? क्योंकि बाल्टी से नहाता हूं तो पानी कम खर्च होता है, शॉवर से नहाऊंगा तो पानी बहुत खर्च होता है, तो इसलिए करता हूं क्योंकि मैं एनवायरनमेंट के लिए कंसर्न है मेरे में। वैसे ही नेशनल लेवल पे वर्सोवा बीच क्लीनिंग किसने किया, अफरोज शाह, तो इसका एग्जाम्पल लिखें। तो लीडरशिप की बात करें तो पीएम आर्मस्ट्रॉन्ग की भी बात कर सकते हैं, देखिएगा महिपाल सर का ही इंटरव्यू भी है उनके साथ, तो कैसे उन्होंने पीपल्स आईएएस ऑफिसर कहते हैं जिनको सड़क बना दी, तो उनकी बात करें। तो ये सब एग्जाम्पल्स हैं, एग्जाम्पल्स के बिना आपका एथिक्स का आंसर अधूरा है। एग्जाम्पल ही आपको मार्क्स दिलाएगा, आपके आंसर को अप्लाइड बनाएगा। एथिक्स थ्योरी का कोर्स नहीं है ये, बस एक दो पॉइंट जाएगा। एथिक्स इज ऑल अबाउट आपके दिल में क्या है, यानी इट्स ऑल अबाउट एप्लीकेशन। क्या आप ये ज्ञान पढ़ के अप्लाई करते हैं? तो आप अप्लाई तभी कर पाएंगे जब आप अपने इर्द गिर्द उसको अप्लाई होते हुए देख पा रहे हैं, आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं।
डायग्राम्स बहुत इंपॉर्टेंट है एथिक्स के आंसर में, डायग्राम्स नहीं बनाओगे तो आपको एज नहीं मिलेगा। तो सिंपल वेन डायग्राम्स बनते हैं, लॉ एंड एथिक्स बीच में आ गया तो एथिकल लॉज। जरूरी नहीं है सारे लॉ एथिकल हो, सारे एथिक्स लॉफुल हो कि लॉ उसको एंडोर्स करे। तो कहां पर मिल रहा है एथिकल लॉ, जहां भी कुछ एथिक्स वर्सेस लॉ आपको कन्फ्रंटेशन दिखे तो आप ये डायग्राम बना दे। वैसे ही कुछ करेज की बात हो रही है तो courage as golden mean Aristotle ने दिया है। तो करेज अगर नहीं शो करोगे तो डरपोक हो जाओगे, कोवर्डिस हो जाएगा। और अगर करेज बहुत ज्यादा है ना वो शो करोगे तो क्या हो जाओगे, रेकलेस, है ना, आप रेकलेस कहलाओगे कि अरे बारिश हो रही है, बिजली गिर रही है, नहीं नहीं मुझे तो करेज है, मैं तो बैठूंगा, क्या हो सकता है, बिजली गिर सकती है, मर सकते हैं, तो वो क्या है, वो रेकलेस बिहेवियर है, वो करेजियस नहीं है। और दूसरे तरफ बारिश हो रही है, हॉस्पिटल लेके जाना है किसी को, नहीं नहीं मैं नहीं लेके जाऊंगा, बाहर बारिश हो रही है, बिजली गिर गई तो अरे कितनी प्रोबेबिलिटी है गिरने की, वो भी तो देखो। तो courage is the golden mean between cowardice and reckless, recklessness, तो ये आप शो कर सकते हैं। वैसे ही courage as the golden virtue Plato ने कहा है, तो करेज, टेम्परेंस, जस्टिस, विजडम, लेकिन करेज क्या है, गोल्डन वर्च्यू है। करेज है तो ही बाकी की चीजें होंगी, विजडम, जस्टिस, टेम्परेंस, बाकी के वर्च्यूज आप तभी पालन कर सकोगे। जस्टिस सबको मालूम है क्या जस्टिस होगा, हो सकता है कौन सही कौन गलत मालूम है, लेकिन वो जस्टिस देने के लिए जज को करेज चाहिए कि सामने वाला मेरे जजमेंट से हो सकता है कि गुस्सा हो जाए, तो उसके बाद हो सकता है वो मेरे घर पे अटैक करवाए, कुछ करवाए, लेकिन उसके बावजूद मैं जस्टिस अगर दे रहा हूं because I have courage. तो क्या कहा है, courage as the golden virtue, Plato ने कहा है, तो इसका इस्तेमाल करें। वैसे ही ऑनेस्टी, इंटीग्रिटी, प्रोबिटी, तो probity is the highest form of honesty जो हो सकती है। तो प्रोबिटी है तो ही तो ऑनेस्टी होगी, <clears throat> ठीक है। ऑनेस्टी है, ऑनेस्टी से इंटीग्रिटी, जरूरी नहीं है कोई व्यक्ति ऑनेस्ट है तो उसमें इंटीग्रिटी हो ही, लेकिन जो इंटीग्रिटी है जिसमें वो ऑनेस्ट तो होगा, लेकिन जिसमें इंटीग्रिटी है उसमें जरूरी नहीं है प्रोबिटी हो, लेकिन अगर प्रोबिटी है तो बाकी दो चीजें पक्का पक्का हैं। तो ये प्रकार का डायग्राम भी आप बना सकते हैं ऑनेस्टी, इंटीग्रिटी, प्रोबिटी पे। वैसे ही ब्यूरोक्रेट्स की बात हो रही है, सिविल सर्विस वैल्यूज की बात होती है, स्किल्स की बात होती है, तो होलिस्टिक कॉम्पिटेंस की बात करें और इस प्रकार से हाई स्किल हाई वैल्यूज बताएं। और ये श्रीधरन, कलाम, ये लोग सब कौन है, हाई स्किल हाई वैल्यूज, ये वो लोग हैं जिनमें होलिस्टिक कॉम्पिटेंस था। तो holistic competence is equal to skills plus values.
वही low values high skills AQ Khan. तो इस प्रकार का एग्जांपल आप दे सकते हैं। सेवोत्तम मॉडल की बात करें तो क्या है सेवोत्तम मॉडल? तो सर्विस को डिफाइन करें, सर्विस को डिफाइन करने के बाद उसके स्टैंडर्ड्स बनाएं, स्टैंडर्ड्स बनाने के बाद कैपेबिलिटी बनाएं सो that आप वो स्टैंडर्ड्स को मीट कर सकें। उसके बाद क्या करें, आप उन स्टैंडर्ड्स को परफॉर्म करके दिखाएं, उसको अचीव करके दिखाएं, और उसके बाद क्या करें, आपकी परफॉर्मेंस को मॉनिटर करते रहें और आपके परफॉर्मेंस को इंडिपेंडेंट इवैल्यूएशन होना चाहिए जिनके बेसिस पे कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट होना चाहिए, और उसके बाद कुछ कुछ सर्कल के बाद वापस सर्विस को रीडिफाइन करें। अब बेटर आपको चीजें अचीव करनी है तो new definition of the service, जिसमें क्या हो, बेहतर स्टैंडर्ड्स हो जिसको आपको अचीव करने होंगे, आपकी कैपेबिलिटी कंटिन्यूअसली इंप्रूव हो रही है। तो इस प्रकार का सेवोत्तम मॉडल पे बनाएं। वैसे ही कॉर्पोरेट गवर्नमेंट गवर्नेंस में क्या क्या चाहिए? कॉर्पोरेट की environmental responsibility, corporate ethical responsibility, corporate social responsibility. वैसे ही प्रोबिटी का क्या मतलब है? ऑनेस्टी है। प्रोबिटी का मतलब इंटीग्रिटी है। प्रोबिटी में क्या क्या इंक्लूडेड है, मतलब नहीं है उसके, उसके अंदर क्या क्या आता है। प्रोबिटी में ऑनेस्टी आता है, प्रोबिटी में इंटीग्रिटी आता है, प्रोबिटी में प्रोबिटी का मतलब ट्रस्टवर्दीनेस है, प्रोबिटी का मतलब हाईएस्ट पॉसिबल मॉरल कैरेक्टर है। तो ये सब जब मीट होता है तब जाके प्रोबिटी अचीव होती है। तो these are the dimensions of probity. तो इस प्रकार का भी आप हब एंड स्पोक मॉडल वाला डायग्राम बना सकते हैं। सिटीजन चार्टर से क्या क्या होता है पहले भी आपको बताया, इस प्रकार का भी आप हब एंड स्पोक डायग्राम बना सकते हैं, कैसे गुड गवर्नेंस हो रही है। वैसे ही आप यहां पे भी टू डायमेंशनल डिलेमा दिखा सकते हैं, एथिक्स में क्या क्या हो रहा है। एक तरफ एम्पैथी, एक तरफ ऑब्जेक्टिविटी है, एक तरफ नेशनल इंटरेस्ट है, एक तरफ डिपार्टमेंटल इंटरेस्ट है। तो ये सब तो मैंने पिछले क्लास में कवर किया था, ये दोनों डायग्राम, जब मैंने डायग्राम्स पे ही फोकस किया है, तो आप इसको भी यूज में ला सकते हैं। एथिक्स में बहुत ज्यादा फ्लो चार्ट्स बनते हैं, आप हर चीज फ्लो चार्ट से दिखा सकते हैं, तो इसका उपयोग करें। कोई एक्शन है, क्या वो कमिटेड इन गुड फेथ है? इफ यस तो आउटकम कैसा गया? क्या डिजायरेबल आउटकम आया? बहुत अच्छी बात है। क्या डिजायरेबल आउटकम आया? नहीं आया, नहीं आया, कोई बात नहीं, तो लर्न कीजिए, इंप्रूव कीजिए। लेकिन अगर कमिटेड इन गुड फेथ नहीं है, यानी मेंस रिया उसका खराब है, मेंस रे उसका खराब है, तो क्या मतलब है इसका? कैसा भी आउटकम आए, डिजायरेबल अनडिजायरेबल एक्शन को आप जस्टिफाई नहीं कर सकते, इररिस्पेक्टिव ऑफ आपने क्या अचीव किया। अगर मेंस रिया खराब है तो उसको डिफाइन नहीं कर सकते, ये एक अकुशल काम है। तो ये बातें आप बताएंगे। वैसे इमोशनल इंटेलिजेंस है तो क्या है इसका मतलब? पहला उसका मतलब है कि अंडरस्टैंड वंस ओन इमोशन। दूसरा अगर आप देखें तो अंडरस्टैंड अदर्स इमोशन। अगर ये दोनों कोई करता है तो राइट स्किल्स हैं उसके, अगर उसके पास राइट स्किल्स एंड वैल्यूज उसको दे दोगे तो वो एक अच्छा लीडर बन सकता है।
तो एंड तो आप जैसा सवाल है उसके अनुसार इसको मॉडिफाई कर दें। देखिए सारा जितना भी है ना ऐसे ही ऑन द गो बनता है, जो क्वेश्चन में पूछा गया उसके हिसाब से आप मॉडिफाई करेंगे उसको, वो टेम्पलेट है, आप भर दीजिएगा जो भी सवाल है ईआई से क्या क्या हो सकता है। तो एथिक्स में दोस्तों at the same time conclusion भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए कंक्लूजन से आपको मार्क्स मिले ना मिले, लेकिन नहीं लिखने पे मार्क्स जरूर कटते हैं। देखिए एथिक्स का जो पेपर है ये सबसे लेंदी पेपर होता है जीएस में। लोगों के सवाल आए दिन छूटते हैं, कारण देखिए मल्टीपल होता है। एक तो पेपर अपने आप में बहुत लेंदी है, दूसरा जीएस फोर आखिरी दिन होता है, स्टूडेंट थक चुके होते हैं, एक दो जीएस वन टू सुबह शाम लिख रहे हैं, फिर सुबह शाम लिख रहे हैं, खत्म हो चुका होती है, एनर्जी खत्म हो जाती है। तो उसके बावजूद बहुत लेंदी पेपर होता है, दिमाग काम करना बंद कर चुका होता है, दूसरे दिन तक आप स्लीप डिप्राइव्ड होते हैं। तो दोस्तों इसमें सिटीजन चार्टर जैसे क्वेश्चन आ रहा है तो कंक्लूजन बता रहा हूं मैं, तो हो सकता है कि आप बढ़िया कंक्लूजन नहीं सोच पाएंगे टाइम पे, तो क्या करें, आप जनरलिस्टिक कंक्लूजन लिखें, पर कंक्लूजन इंश्योर करें कि आप लिख रहे हैं। जैसे मान लीजिए सिटीजन चार्टर पे क्वेश्चन था तो ऐसा conclusion, hence citizen charter is a tool of good governance and must be adopted as suggested by second ARC as well. क्या है इस कंक्लूजन में दिक्कत? सिंपल जनरलिस्टिक कंक्लूजन है, कुछ अलग बात नहीं कही, कुछ सोचा वोचा नहीं, सीधा लिख दिया। लेकिन लिखिए तो आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। <clears throat> चलिए, तो अगर क्वेश्चन है एथिक्स का, आइए कुछ देखते हैं कोट बेस्ड क्वेश्चन। तो क्या क्या करना है कोट बेस्ड क्वेश्चन में आपको? तो एथिक्स में सेक्शन ए में अगर हम देखें तो दो मुख्य प्रकार के सवाल दिखेंगे, एक जनरल सवाल होगा और एक कोट बेस्ड क्वेश्चन होगा। यही दो आपको सेक्शन ए में दिखने वाला है। तो कोट बेस्ड क्वेश्चन में सबसे पहले क्या करें, बहुत लोग क्या करते हैं, उनको मालूम भी होता है ना थिंकर, वो नहीं लिखते हैं कि ये कोट किसका है। तो सबसे पहला चीज क्या करें भैया, थिंकर का नाम लिखें। ऐसा भी अगर आपको नहीं मालूम है किसका थिंकर है तो घबराइए मत, क्योंकि नहीं मालूम है तो कोई बात नहीं, आपको कोई ज्यादा पीनलाइज नहीं करेगा, शायद रिवॉर्ड नहीं मिलेगा, लेकिन you will not be penalised. तो नाम लिखने से आपको बस एक एक्स्ट्रा एज मिलता है। दूसरा क्या करें, डिफाइन करें। उस कोट में एक कीवर्ड होगा तो उस कीवर्ड को पकड़ें और उसको डिफाइन कर दें। इस प्रकार से आप कोट वाले क्वेश्चन को भी क्या कर सकते हैं, इंट्रोडक्शन बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, the weak can never forgive, forgiveness is the attribute of the strong. तो मैं नहीं चाहता अपने एग्जाम्पल्स बर्बाद कर दूं, मैं चाहता हूं कोई और तरीके से इंट्रोड्यूस करना। तो मैंने देखा इसमें क्या है, कीवर्ड फॉरगिवनेस, तो फॉरगिवनेस को पकड़ा और बना दिया। Forgiveness is a conscious decision to release feeling of resentment और vengeance towards a person और group who has harmed you. ये क्या है? ये एक डेफिनेशन है फॉरगिवनेस का। बट अगेन यहां पर कोई मुझे ऐसा सोर्स नहीं मिला जिसको मैं क्रेडिट कर दूं कि फॉरगिवनेस की डेफिनेशन यहां से आई है। तो आपको मिलता है तो आप उससे लिखें। उसके बाद क्या करेंगे आप, आपने डेफिनेशन दिया, उसके बाद उस कोट को सिंपल सेंटेंसेस में समराइज करेंगे। मेक श्योर ये समरी तीन लाइन से ज्यादा ना हो, तीन लाइन के अंदर अंदर में आपको इसको समराइज करना होगा एट ऑल कॉस्ट। तो तीन कॉस्ट, तीन लाइन से ज्यादा में आप इसको नहीं लिखेंगे और समराइज करेंगे। उसके बाद आप क्या करेंगे? <clears throat> उसके बाद आप कहेंगे कि भाई ये कोट का क्या मतलब है, फॉरगिवनेस का क्या मतलब है आपके लिए पर्सनल लाइफ में, एडमिनिस्ट्रेशन में क्या मतलब है, नेशन के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड पर्सपेक्टिव से इस कोट से आप क्या समझते हैं, यहां पे फॉरगिवनेस से आप क्या समझते हैं। इसके बाद आप एक डायमेंशन बनाएंगे, non adherence to above quote से क्या होगा, अगर आप फॉरगिवनेस नहीं करेंगे तो क्या होगा। तो अगेन आप इससे भी डायमेंशंस बना पाएंगे। इसके बाद आप क्या करेंगे, कोई भी दो डायमेंशन का एटलीस्ट एग्जाम्पल आप लिखेंगे। मजाल है आपके मार्क्स कट जाएं, आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे अगर आप ये फॉर्मूला फॉलो करने वाले हैं। तो एथिक्स को मैं यहां पे आपको स्कोर करने के लिए फॉर्मूला बना के दे रहा हूं। तो क्या करना है आपको दोस्तों, मेक श्योर आप अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये पहुंचे, एंड इस वीडियो को जरूर लाइक करें, तो ही मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा, आगे के वीडियोस भी ऐसे ही आते रहेंगे दोस्तों। <clears throat> चलिए तो आइए इस क्वेश्चन को अब देखते हैं, समझते हैं और एक सैंपल क्वेश्चन की तरह से इसका आंसर भी लिखते हैं। पढ़िए, the weak can never forgive, forgiveness is the attribute of the strong. तो सबसे पहले तो आप अगर देखें तो ये कोट ऑन फॉरगिवनेस मैंने बताया है किसको एट्रीब्यूट किया है। तो पढ़िए, the above quote on forgiveness has been attributed to Mahatma Gandhi ji. मैंने क्या किया, सबसे पहले बताया किस थिंकर को ये कोट लिया गया है, उसके बाद क्या डिफाइन करेंगे, बस डिफाइन कर दिया है। Forgiveness refers to a conscious decision to release feelings of resentment or vengeance towards a person or group who has harmed you. इसके बाद क्या करेंगे, समराइज, तो समराइज किया है। However, not every person can let the feeling of resentment go away. It is only the strong who has immense self-discipline and control over one's emotion can forgive. इसके बाद what the quote means in present context, तो सीधा लिख दिया in present context. Time ज्यादा नहीं होता है, बॉक्स के अंदर डालिए, लिखिए और आगे बढ़िए। तो एट एन इंडिविजुअल लेवल क्या होगा फॉरगिवनेस से? तो ability to forgive and forget ensures I stay committed to my goal of self improvement without deviating from my target. आप चाहे तो आई को वन भी लिख सकते हैं, चाहे तो वन को आई के टर्म्स में भी लिख सकते हैं, तो आपकी मर्जी है, थर्ड पर्सन में भी लिख सकते हैं। At an individual level, ability to forgive and forget ensures that one stays committed to one's goal of self-improvement without deviating from their target. As a result, one doesn't waste their energy in hatching plots of retribution which only creates more enmity. As Gandhiji said, eye for an eye makes the whole world blind. तो ये क्या है, ये बताया क्यों फॉरगिवनेस इंडिविजुअल लेवल पे इंपॉर्टेंट है। सही बात है। देखिए ये मैंने लिखा है आंसर, तो आप इससे बेहतर आंसर जरूर लिख सकते हैं। मैंने भी ऑन the go ही लिखा है, आपके सामने सीधा टाइप करता गया हूं मैं, आपके सामने तो नहीं जब ये बना रहा था उससे पहले, लेकिन ऑन the go बना है तो आप भी लिख सकते हैं, आप इसे बेहतर लिखेंगे रादर। <clears throat> नेक्स्ट, एक सिविल सर्वेंट के लिए क्यों जरूरी है forgiveness? From the perspective of civil servant, the quote is of immense importance as the bureaucrats driven by ethos of public service, public service don't indulge in petty office politics. They don't need office politics to rise and shine. They are strong and this ensures it is their work which speaks. उनका काम बोलता है। Truly, they are the ones who forgive with ease and focus on their work. अरे भैया वो ऑफिस पॉलिटिक्स नहीं करते, उनका काम बोलेगा, तो वो मेक श्योर करते उनका काम बोले। क्यों करते हैं वो ऐसे? क्योंकि वो कॉन्फिडेंट हैं। वो इसीलिए करते हैं क्योंकि उनके खिलाफ कोई प्लॉट भी करे, हैच भी करे, कोई साजिश भी रचे, उसको फॉरगिव करते हैं, अपने काम पे फोकस करते हैं, उनकी एनर्जी उनके काम पर ही डाइवर्ट होती है। नेक्स्ट, कुछ रिलीजन से कनेक्ट कीजिए। तो forgiveness is central in our traditions as can be seen in as can be seen in Ramayana. Varun Dev ने राम जी को गुस्सा दिलाया था, लेकिन राम जी ने क्या किया, उसके बावजूद उसे माफ कर दिया। How Varun Dev had angered Lord Ram, yet Lord Ram forgave him. जब भी राम जी लिखे तो लॉर्ड लिखें, लॉर्ड राम, मेक श्योर भगवान की बात कर रहे हैं, लॉर्ड लिखे, है ना। वैसे ही प्रोफेट मुहम्मद में प्रोफेट लगाएं, है ना, तो हमेशा रिस्पेक्टफुल हो आपका टोन, मेक श्योर।
ठीक है, वैसे ही आप देखें तो above quote also needs to be applied with more vigour in our prisons. अपने सोसाइटी से भी कनेक्ट कर दिया। The goal of prisons in a strong nation state like ours should be reformative and not retributive. Jail में जो कैदी हैं, हमारा जेल में उन्हें डालने का उद्देश्य क्या है? उनको रिफॉर्म करना, रेट्रीब्यूशन नहीं है। उनको उनके कर्मों की सजा नहीं दे रहे हम कि चलो तुमने गलत काम किया है इसलिए बंद रहोगे, तुमसे बदला नहीं लिया जा रहा, कोशिश कर रहे हैं तुम्हें रिफॉर्म करें। तो ये भी तभी होगा जब आप उसे फॉरगिव कर देंगे, अदरवाइज अगर फॉरगिव नहीं किया तो आप बदला लेंगे जेल में। तो ये हमें अपने प्रिजन सिस्टम में भी अप्लाई करना चाहिए। तो ये क्या दिख रहा है कि आप एथिक्स को हर जगह अप्लाई कर पा रहे हैं तो आप एथिकल आदमी होंगे। इसके सिवा एक और इंटरप्रिटेशन हो सकता है। There is also another interpretation of the quote which is more applicable in Machiavelli real politic. क्या हुआ माकियावेली रियल पॉलिटिक का मतलब? रियल सेंस में ग्लोबल अफेयर्स में जो कंट्रीज पॉलिटिक्स करते हैं उसमें ये ज्यादा एप्लीकेबल है। तो क्या है ये? A weak nation if it forgives it will be taken as a sign of cowardice, but if a strong nation chooses to not respond and forgive, that will be the sign of strength. एक कमजोर देश बोलेगा जाओ तुम्हें माफ किया, तो वो एक वो उसको उस देश को लोग क्या कहेंगे कि भैया वो देश तो है ही कमजोर, वो क्या कायर देश है। लेकिन अगर मजबूत देश करता है माफ तो लोग उसको कहेंगे हाँ ये सच में माफ किया है, वो साइन ऑफ स्ट्रेंथ है। For example recently Black Sea में क्या हुआ? Russia chose not to drop bombs on British ships, instead only fired warning shots. This was taken globally as a sign of strength. तो इसको मैंने रिलेट कर दिया कल पर पिछले हफ्ते की न्यूज से, तो आप भी ऐसे ही किसी को रिलेट कर सकते हैं। तो ये क्या है, एक अलग इंटरप्रिटेशन है इसी कोट का, कोई दिक्कत नहीं है, मल्टीपल इंटरप्रिटेशन डालें। तो एक डायग्राम भी डाल दिया, फॉरगिवनेस से क्या होता है, forgiveness promotes peace and brotherhood. इससे क्या होती है, प्रॉस्पर प्रॉस्पेरस सोसाइटी होती है, जिससे हैप्पी नेशंस होते हैं, जिससे प्रॉस्पेरस वर्ल्ड होता है। तो फॉरगिवनेस बहुत इंपॉर्टेंट है। Not forgiving someone results into holding one's anger, conclude कर रहा हूं। And Gautam Buddha has rightly cautioned about the same. याद है आपको बताया था, एक कोट बार बार यूज करूंगा, देखिए। Holding on to anger is like grasping a hot coal with the intent of throwing it at someone else. You are the one who gets burned. तो अगर आप फॉरगिव नहीं करते हैं तो आप गुस्सा अपने अंदर रखते हैं और इस प्रोसेस में आप खुद का ही नुकसान कर लेते हैं। बढ़िया आंसर लगा।
तो दोस्तों इस प्रकार से आप ऑन द गो आंसर बना सकते हैं। चलिए नेक्स्ट टाइप का सवाल दिखेगा आपको, कोट बेस्ड नहीं दिखेगा, कुछ इस प्रकार का दिखेगा। Emotional intelligence is the ability to make your emotions work for you instead of against you. Do you agree with this view? आप चाहे तो एक डायमेंशन बना सकते हैं when you do not agree with this view, लेकिन इस क्वेश्चन में तो साफ साफ I am agree in agreement with this view, पर आप चाहे तो और एक बना सकते हैं डायमेंशन, जरूरी नहीं है कि आपको हमेशा अग्री करना ही है। तो क्या करेंगे आप इंट्रोडक्शन में, ईआई का आप इमोशनल इंटेलिजेंस का डेफिनेशन देंगे। फिर क्या करेंगे आप एक डायग्राम बनाएंगे जिसके द्वारा आप कंपोनेंट्स ऑफ ईआई शो करेंगे। फिर आप इमोशनल इंटेलिजेंस को कुछ रिलीजन या थियोलॉजी से जोड़ेंगे। उसके बाद उसको जैसे हमने अलग-अलग अपने से इंडिविजुअल लाइफ से, वर्ल्ड अफेयर से, हर जगह से जोड़ा इस टर्म को, वैसे ही आप इसको अलग-अलग डायमेंशन से कनेक्ट करेंगे, जोड़ेंगे, वेरियस फील्ड से जोड़ेंगे। फिर आप बोलेंगे इस कोट से नॉन एडहेरेंस से क्या होता है, जैसे इमोशनल इंटेलिजेंस नहीं एडहेयर करने पे क्या हुआ, कैसे वो आपके अगेंस्ट आपके इमोशंस काम करते हैं, कुछ वो दिखा देंगे। और फाइनली आप कंक्लूड करेंगे कि हाँ I am in agreement with the above view. उसमें आप साफ साफ बोलेंगे यस आई अग्री। तो क्या करेंगे, सबसे पहले तो आप ईआई का डेफिनेशन दे देंगे, खुद से बना लीजिए कोई भी, लेकिन उसके आगे क्या लगाएंगे, डॉक्टर डेनियल गोलमैन। उसके बाद ईआई का ये बहुत स्टैंडर्ड डब्बा है, ये डब्बा आपके आंसर में आना चाहिए। तो इसी के अलग-अलग रूप है, ऐसा नहीं बस यही डब्बा है, इसी डब्बा को अलग-अलग तरीके से मॉडिफाई करते हैं। चार क्वाड्रेंट है, तो self awareness, self management, social awareness, relationship management क्या है, तो ये सब होता है इमोशनल इंटेलिजेंस से। तो अगेन मैं इसको समझाऊंगा नहीं क्योंकि अपने आप में ये टॉपिक है, पर आपको ये मालूम होना चाहिए। कोई भी स्टूडेंट जिसने ईआई पढ़ा है वो जानता है, ये डब्बा उसने देखा है, ठीक है। तो ये तो स्टैंडर्ड आपको भी थ्योरी मालूम है, इतना तो आप बना ही सकते हैं। आइए अब तिल का ताड़ बनाना शुरू करते हैं। तो तिल का ताड़ बनाए तो सबसे पहले जैसा मैंने कहा इंट्रोडक्शन डब्बा, उसके बाद आप रिलीजन या थियोलॉजी पे जाएंगे। At the core of the emotional intelligence lies the ability to make your emotions work for you instead of against you. कैसे रिलीजन में है, तो भगवत गीता में अगर हम देखें तो उसमें कहा गया है a person who is calm and remains unperturbed यानी undisturbed by either pain or pleasure is the one who attains immortality. क्या कहना चाह रहा है भगवत गीता भी यही कह रही है। भगवत गीता जी में यही लिखा गया है भगवत गीता में कि भाई अगर कोई व्यक्ति खुशी के वक्त भी वैसा ही रहे जैसा गम के वक्त रहता है, यानी अनडिस्टर्ब्ड, तो वही व्यक्ति इमॉर्टैलिटी अचीव कर सकता है। तो रिलीजन से जोड़ दिया ईआई को। नेक्स्ट अगर आप देखें तो आप इसको जोड़ेंगे इंडिविजुअल से। इंडिविजुअल के लिए क्यों ईआई इंपॉर्टेंट है?
तो वो व्यक्ति जो इमोशनली इंटेलिजेंट है वो अपने इमोशन को पॉजिटिव वे में चैनल करता है और इंश्योर करता है नेगेटिव इमोशंस लाइक एंगर, बदला, वेंजेंस, वो सब चेक पे रहें, वो हावी ना हो पाए। तो इस प्रकार से वो व्यक्ति बेहतर physical and mental health attain कर लेता है। तो हो गया इमोशनल इंटेलिजेंस इंडिविजुअल लेवल पे बताया। तो उससे क्या होता है, इमोशंस आपके लिए काम करते हैं, आपके अगेंस्ट नहीं। तो आप अपने इमोशंस को अगर चेक में रखते हैं तो आपके इमोशंस आपको खुश रखते हैं, ना कि एंगर वेंजेंस को भारी होने देंगे तो आपको ब्लड प्रेशर हो जाएगा, दुनिया भर की बीमारी हो जाएगी, आप बीमार होने लग जाएंगे। तो इसलिए आप इंश्योर कर सकते हैं इमोशनल इंटेलिजेंस है तो आप अपने इमोशंस को अपने लिए काम करवाएंगे, ना कि अपने खिलाफ। प्रोफेशनल लेवल पे आइए देखते हैं। वो व्यक्ति जो कि इमोशनली इंटेलिजेंट है वो इंश्योर करता है कि वो कोई भी डिसीजन एंगर में, हेस्ट में, इमोशनली अनस्टेबल स्टेट में ना ले। इस प्रकार से वो कोई भी ब्लेम गेम नहीं प्ले करता ऑफिस में। इंस्टेड क्या करता है, अपने सबॉर्डिनेट्स को सुनता है और उनके चैलेंजेस को सॉल्व करता है। वो एज अ कलीग अपने सबॉर्डिनेट्स के साथ इंपैथाइज करता है और इंश्योर करता है, इस वजह से बेहतर टीम बिल्डिंग होती है। देखिए, आप सिविल सर्वेंट बनना चाह रहे हैं तो आप जो ऑफिस होल्ड करेंगे उसमें आप मोर और लेस एक डिपार्टमेंट को सिंगल हैंडेडली जो भी ऑफिस होंगे उसको अकेले चलाएंगे। दो तीन साल के एक्सपीरियंस के बाद आप अकेले ही रिस्पॉन्सिबल होंगे, यानी आपको अपने सबॉर्डिनेट्स के साथ कैसे अच्छा रिश्ता रखना है तो बहुत जरूरी है, उसमें इमोशनल इंटेलिजेंस हो। तो इसके लिए क्या होगा, तो आप अपने कोलीग्स के साथ एम्पैथाइज करेंगे तो ही तो वो आपके साथ अच्छे से काम करेंगे और एक अच्छी टीम बिल्डिंग हो पाएगी। तो एग्जाम्पल डालिए इसके बाद, ही और she being emotionally intelligent also develops a loyal and committed team. For example, Vikram Sarabhai, जब इसरो का मिशन फेलियर होता है, जो कि कलाम अकेले खुद यंग कलाम मैनेज कर रहे थे, विक्रम साराभाई उस फेलियर की जिम्मेदारी खुद ले लेते हैं। अगले अटेम्प्ट में जब वो मिशन सक्सेसफुल होता है, वो कलाम को उसका सक्सेस का क्रेडिट दे देते हैं। तो इस प्रकार से साराभाई क्या किए, उनके डिसीजन जब कलाम नहीं अचीव कर पाए सक्सेस, तो वो गुस्सा नहीं हुए, इंस्टेड उन्होंने अपने डिसीजन को इस प्रकार से मैनेज किया ऑब्जेक्टिव तरीके से कि इसरो और देश हित, इन दोनों का हित हमेशा सर्व हो, तो नेशन की इंटायरली नेशन सर्व हो सके। वैसे इंटरनेशनल अफेयर्स में देखिए इमोशनल इंटेलिजेंस, एंगेला मर्कल, उन्होंने क्या किया, सीरियन रिफ्यूजीज के साथ तो एम्पैथाइज की और इस प्रकार से वो अपने पूरे देश को गैल्वेनाइज कर पाई कि आप भी सिंपैथाइज कीजिए सीरियन रिफ्यूजीज के साथ, और इस प्रकार से जर्मनी में रिफ्यूजीज आने शुरू हो गए। इस प्रकार से उनको रिस्पेक्ट भी मिला और ग्लोबल एडमिरेशन भी मिला।
इसके सिवा अब हम क्या करेंगे, नॉट बीइंग इमोशनली इंटेलिजेंट, यानी कौन सा डायमेंशन अब हम टच करेंगे सेम को तिल का ताड़ बनाने के लिए, what will happen on non adherence. तो आइए तिल का ताड़ बनाएं इससे। तो Gautam Buddha said holding on to vengeance with anger is like holding a coal which the doer in which the doer in the process burns himself. वही कोट वापस से यूज कर दिया। तो देखिए कुछ कोट ना हर जगह बैठेंगे, तो आप यूज कीजिए। तो लाइकवाइज हमने देखा है due to lack of emotional intelligence US ने क्या किया, उन्होंने इन्वेड कर दिया। किसको? उन्होंने वेरियस कंट्रीज को इन्वेड किया, इराक से लेके अफगानिस्तान तक। आज अमेरिकन फोर्सेस क्या करने वाले हैं, खाली हाथ लौटने वाले हैं। क्यों? क्योंकि due to lack of emotional intelligence ये सारे इन्वेजन्स एक फिट ऑफ एंगर में लिए गए थे, जिनका पर्पस बस और बस अनचेक्ड इमोशंस के साथ, जिनका पर्पस रेट्रीब्यूशन था पोस्ट 9/11। 9/11 के बाद बस और बस एक ही पर्पस था, बदला लेना। तो इसलिए ये सारे चीजों को अंजाम दिया। तो आज इतनी कुर्बानी के बाद भी अमेरिकन सोल्जर्स इतने शहीद हुए हैं, उसके बावजूद आज वो खाली हाथ लौट रहे हैं। तो ये क्या किया मैंने, करंट से इंटरनेशनल चीज को भी लिंक कर दिया। तो thus people with the emotional intelligence have the ability, अब कंक्लूड कर रहा हूं, thus people with the emotional intelligence have the ability to ensure they are not slaves to their emotions, but they are the ones who can control their emotions and extract benefit for themselves and as a society as a whole from it. तो अगर जिनके पास इमोशनल इंटेलिजेंस है वही लोग हैं जो कि इमोशन के गुलाम नहीं होते और पूरे के पूरे इमोशन से समाज से लेके अपना सभी का भला कर लेते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से I hope आपको एथिक्स का फॉर्मूला मिल गया है सेक्शन ए को डिकोड करने का, कैसे सेक्शन ए में मार्क्स लाने हैं वो आपको अब पता चल रहा है। अब ये डिक्रिप्ट हो चुका है। तो अब एथिक्स में अच्छे मार्क्स लाइए और लाके मुझे जरूर बताइएगा। तो दोस्तों thank you so much for joining. इसके साथ आज की Answer Writing की क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं। Thank you so much for joining. जब भी Unacademy आए यूज the code KC10, क्योंकि इसी प्रकार से आपको मैं अन्य सब्जेक्ट्स के भी फॉर्मूले देता रहूंगा जब आप मेरी कोड का इस्तेमाल करें और मेरे अंडर गाइडेंस पाएंगे। तो जैसे ही आप ये कोड इस्तेमाल करेंगे आपको मेरी मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA, geography, optional को कवर करती है। इसके सिवा दोस्तों Unacademy ऑफ इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और इस वक्त हम Unacademy प्रॉमिस वीक भी रन कर रहे हैं। 1 से 7 जुलाई आखिरी कुछ दिन है, बस 2 दिन बच रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप Unacademy सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको Unacademy नोट्स मिल रहे हैं, ये नोट्स आप देख सकते हैं दोस्तों, हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में अवेलेबल हैं। 20 बुक्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं, बेस्ट बुक्स हैं ये। इसके सिवा दोस्तों आप देखें तो गारंटीड सब्सक्रिप्शन टिल मेंस है। अगर आप अभी सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपकी सब्सक्रिप्शन एक साल की मेंस 2022 तक, दो साल की मेंस 2023 तक वैलिड है। इसके सिवा दोस्तों एसएससी प्लस बैंक सब्सक्रिप्शन भी आपको मिल रहा है। और Unacademy प्रॉमिस है, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो और आपकी UPSC CSE क्लियर नहीं होती है दो साल में, तो आपको एक साल का एक्सटेंडेड सब्सक्रिप्शन मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों टेस्ट सीरीज तीस हजार रुपए की कीमत की आपको फ्री मिल रही है। 80 टेस्ट दोस्तों मिल रहे हैं, 50 प्रीलिम्स के, 30 मेंस के। ये दोस्तों प्लस सब्सक्रिप्शन में भी मिलेंगे। इसके सिवा दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप जीएस ऑप्शनल कॉम्बो लेंगे तो आपको एडिशनल डिस्काउंट भी मिलेगा। तो जीएस ऑप्शनल में दोस्तों आपको बता दूं 25% plus 10% on using my code आपको डिस्काउंट मिलेगा। दोस्तों ये सब आपको मिलेगा प्रॉमिस वीक के तहत। 7 जुलाई यानी कल खत्म हो जाएगा ये, तो आज ही आइडियल टाइम है। इसके सिवा दोस्तों अगर आप अकेले प्लस कोर्स लें तो इसकी दो साल की कॉस्ट है चौसठ हजार आठ सौ रुपए और दो साल की आइकनिक की कॉस्ट है एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए। ये सारे कॉस्ट तब हैं जब आप कोड के सी वन जीरो इस्तेमाल करते हैं। वापस याद दिला देता हूँ दोस्तों, के सी वन जीरो कोड यूज करने पे आपको मेरी गाइडेंस एंड मेंटरशिप मिलती है, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, कोई ऑफिस स्टाफ नहीं, आप डायरेक्टली मेरे संपर्क में रहेंगे। इसके सिवा दोस्तों ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन अगर आप देखें तो एक साल की कॉस्ट है के सी वन जीरो कोड के बाद चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए है। एंड दोस्तों Unacademy नया चैनल अनरावल यूपीएससी आ चुका है, जिसमें हम आपको मॉक टेस्ट दे रहे हैं। 7 जुलाई से नया बैच भी स्टार्ट होने वाला है और Unacademy कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट भी अवेलेबल हैं। तो के सी वन जीरो कोड से जाएं, एनरोल करें, फ्री टेस्ट सीरीज का फायदा उठाएं। ये सब Unacademy में उपलब्ध हैं। Thank you so much for joining, have a great day.